नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel AK2gyan पर फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों, वैसे तो इलायची का सेवन अपने घर में सभी करते होंगे। इलायची मसाले के तौर पर हर घर में मौजूद होती है। दोस्तों, इलायची दो तरह की होती है, छोटी इलायची और बड़ी इलायची। छोटी इलायची चाय और भोजन का स्वाद बढ़ा देती है। ये अधिकतर मीठे व्यंजनों में प्रयोग की जाती है। इसके अलावा बड़ी इलायची मसालों के तौर पर इस्तेमाल की जाती है। यह एक तरह का खड़ा मसाला है जो गरम मसाले में अहम भूमिका निभाता है। छोटी इलायची को हरी इलायची के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, क्या आपको पता है सुबह के समय में खाली पेट इलायची खाई जाए तो इससे हमारे शरीर को बेमिसाल फ़ायदे मिलते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे अगर सुबह खाली पेट इलायची खाई जाए तो इससे हमारे शरीर को क्या-क्या हेल्थ बेनिफिट मिलते हैं। दोस्तों, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपको वीडियो का पूरा लाभ मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सुबह के समय खाली पेट इलायची खाने से हमारे शरीर को क्या-क्या हेल्थ बेनिफिट मिलते हैं। दोस्तों, इलायची में कई तरह के गुण मौजूद होते हैं जो हमारी सेहत के लिए बहुत लाभदायक होते हैं। यही वजह है कि जब हम सुबह खाली पेट एक या दो इलायची खाते हैं तो इससे हमें बहुत हेल्थ बेनिफिट मिलते हैं। जैसे इससे हमारा दिमाग तेज़ बनता है तथा साथ ही इसमें मोटापे से मुक्ति मिलती है, पाचन शक्ति भी मजबूत होती है और इसके अलावा भी खाली पेट इलायची खाने से बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। नंबर एक, पाचन शक्ति मजबूत होती है। सुबह खाली पेट इलायची खाने से पाचन शक्ति मजबूत बनती है। दोस्तों, इलायची में बहुत सारे प्राकृतिक और औषधीय गुण होते हैं और यह हमारे पाचन तंत्र को मजबूत बनाने का काम करती है। नंबर दो, दुबला पतला शरीर। बहुत से लोगों को यह समस्या होती है कि कुछ खाया पिया नहीं लगता और खाना खाने के बाद वह हमेशा टॉयलेट में जाते रहते हैं। ऐसा तब होता है जब हमारी पाचन शक्ति कमज़ोर होती है। ऐसे में आप सुबह के समय में इलायची को खाली पेट खाते हैं तो इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलता है और इसके साथ साथ आप अपने खाने में इलायची का चूर्ण ज़रूर डालें, इससे पेट संबंधित सभी समस्याएं दूर हो जाती हैं। नंबर तीन, मोटापे को घटाना। दोस्तों, इलायची मोटापे को भी घटाती है। दोस्तों, मोटापा एक ऐसी बीमारी है जिससे आज हर तीसरा इंसान ग्रसित है। आप भी चाहते हैं आपका मोटापा जल्दी घटे तो सुबह के समय में आप खाली पेट दो इलायची ज़रूर खाएं। यदि आप कुछ समय तक यह नियमित करते हैं तो आपका मोटापा घटना शुरू हो जाएगा, क्योंकि इलायची में सोडियम अधिक मात्रा में होता है जो आपके पेट के अंदर की चर्बी को बर्न कर देता है। नंबर चार, Munh ki badboo. Munh ki badboo को दूर करती है इलायची। दोस्तों, बहुत से लोग मुंह की बदबू से परेशान रहते हैं और इस समस्या की वजह से उन्हें कई बार बेइज्जती का सामना करना पड़ता है। ऐसे में इलायची आपको इस समस्या से बचा सकती है। अगर आप सुबह खाली पेट इलायची के दो दाने सुबह उठकर अपने मुंह में रखते हैं तो इससे पूरे दिन मुंह से बदबू नहीं आएगी और साथ ही साथ इससे आपको पूरे दिन ताजगी भी महसूस होगी। यही नहीं, इलायची आपके मुंह के अंदर के बैक्टीरिया को भी ख़त्म कर देती है। नंबर तीन, हिचकी की समस्या। दोस्तों, अगर आपको हिचकी आ रही है और बंद नहीं हो रही है तो इलायची एक अचूक औषधि है।
इलायची हिचकी की समस्या में एक रामबाण औषधि की तरह काम करती है। बहुत बार ऐसा होता है जब हिचकी बंद नहीं होती और इसी वजह से आपको परेशानी भी हो जाती है। अगर आप इस परेशानी से बचने के लिए इलायची के दाने अपने मुंह में डाल लें तो इससे आपकी हिचकी आना बंद हो जाएगी। नंबर छः, गले की खराश। गले की खराश और सर्दी को दूर करती है इलायची। दोस्तों, गले में खराश होना एक आम समस्या है। हम जो अधिक ऑयली चीज़ खाते हैं और उसके बाद ठंडा पानी पी लेते हैं तो इससे हमारे गले में खराश हो जाती है। ऐसे में आप खाली पेट इलायची को खाएं और बाद में हल्का गुनगुना पानी पिएं। इससे आपको गले की खराश ठीक होगी और आपके गले को काफ़ी आराम भी मिलेगा। इलायची के सेवन से गले को एक तरह की गर्माहट मिलती है। गले में जमे हुए विषैले तत्व भी बाहर निकलते हैं और सर्दी की समस्या भी इस उपाय से दूर हो जाती है। दोस्तों, ये थे सुबह सुबह इलायची खाने के औषधीय लाभ। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।